नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। मैं बात कर रहा हूँ SSC selection post 12th requirement 2024 apply form. मतलब ये जो अभी एसएससी का न्यू फॉर्म आया है, इसमें आपको ट्वेल्थ बेसिस पे ये फॉर्म आया है, जिसमें आपको टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन इस तीन टाइप के कैंडिडेट को ये फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन दिखा देता हूँ। सिलेक्शन पोस्ट 10 लेवल मतलब, ठीक है, इसमें क्या है, matric class tenth high school exam in any recognise board in India. ठीक है, इसके बाद intermediate tenth plus two intermediate exam in recognise board in India. इसके आपको graduation bachelor in degree any stream in recognise university of India. ठीक है, ये जो है इसमें आपको इस पोस्ट के लिए SSC selection post के लिए ये तीनों आपको एलिजिबिलिटी होना चाहिए, ये तीनों होना चाहिए। ठीक है, मतलब टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन तीनों होना चाहिए। ये इस टाइप का फॉर्म है। इसमें जो आपको ये जो एज लिमिट है वो आपको दिया गया 18 से 30, मतलब इसमें जो भी कैंडिडेट फॉर्म भरेंगे उनका जो एज लिमिट है वो होना चाहिए मिनिमम 18 और मैक्सिमम होना चाहिए 30। पोस्ट वाइज यहाँ पे इसका दिया गया है। इसके बाद इसका जो एज लिमिट है वो आपको जो भी कैंडिडेट होते हैं ना एस सी ओ बी सी, तो उनको जो छूट मिलता है 2 साल 3 साल 4 साल का, इस टाइप से उनको छूट मिलता है, तो वो भी यहाँ पे उनको मिलेगा। इसमें जब फॉर्म आप भरेंगे तो सिलेक्शन मिलेगा आपको, थोड़ा सा एज लिमिट का भी मिल जाएगा। इसके बाद अब इसमें जो सीट है इस पोस्ट के लिए SSC selection post 12th requirement, तो इसके लिए जो है इसमें क्या है कि आपको एक हज़ार, एक हज़ार अट्ठाईस सीट इसमें अनरिजर्व के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए 186, ओ बी सी के लिए 456, एस सी के लिए 255, एस टी के लिए 124, टोटल 2049। ठीक है, मैट्रिक के जो कैंडिडेट है इसमें जहाँ मैंने बता ही दिया आपको यहाँ पे क्लियर। और ये जो फॉर्म का जो फोटो है, सिग्नेचर है, ये सब के बारे में समझ लीजिएगा। एसएससी फोटो इंस्ट्रक्शन में क्या है कि the candidate will have to take live photo for which web camera to be required. There should be background light in the live photo and both the eyes of candidate should be open and the photo of the candidate, candidate यहाँ पे जो लिखा हुआ है photo of the should be candidate should be absolutely straight। मतलब इसमें जो फोटो लिया जाएगा वो एकदम साफ होना चाहिए, लाइव फोटो होगा, पीछे का बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए। इस टाइप से ये फॉर्म आया है। ठीक है, तो जो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को भरना चाहते हैं वो आराम से भर सकते हैं। और इसमें जो डॉक्यूमेंट आपको लगने वाला है वो है कि आपको all document eligibility ID proof address detail basic details. ठीक है, तो आईडी प्रूफ में आप आधार कार्ड दे सकते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि वहाँ एग्जाम होता है तो वहाँ भी जाते हैं तो वहाँ आधार कार्ड ही से ही एंट्री होता है और आधार कार्ड ही देखता है। ठीक है, देखा जाता है वहाँ पे, तो इसलिए तो ये सब फॉर्म भरने में आपको काम आने वाला है। और आपका जो क्वालिफिकेशन है, जो कि मैंने पहले ही बता दिया एसएससी के लिए, तो वो आपको इतना होना चाहिए। और ये जो फॉर्म का स्टार्ट डेट है इस पर दे दिया गया है, ये आपको छब्बीस दो दो हज़ार चौबीस से ही स्टार्ट है और इसका लास्ट डेट आपको अट्ठारह तीन दो हज़ार चौबीस तक है, ठीक है। लेट फी के साथ इसका जो पेमेंट है वो उन्नीस तीन दो हज़ार चौबीस तक है। करेक्शन विंडो इसका बाईस और चौबीस मार्च को ओपन होगा और इसमें जो है सीबीटी एग्जाम होगा, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एग्जाम होगा। और ये जो है इसका जो एडमिट कार्ड है वो आपको जैसे कि इसका एग्जाम डेट छः तारीख आठवां महीना में जैसे दे दिया दो हज़ार चौबीस में, तो इससे पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से उसका फॉर्म के बारे में बता दिया गया। जनरल ई डब्ल्यू एस ओ बी सी के लिए सौ रुपये लगेगा, एस सी एस टी और फिजिकल हैंडीकैप के लिए जीरो लगेगा, ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए जीरो पेमेंट है। तो इस टाइप से पेमेंट भी ठीक है, क्योंकि फीमेल को पेमेंट नहीं लग रहा है तो फॉर्म अच्छा ही है कि मतलब फीमेल को पेमेंट नहीं करता है। और एस सी एस टी और फिजिकल के लिए पेमेंट नहीं करता, जो करता है पेमेंट जनरल के लिए करता है। तो जो भी Interested कैंडिडेट है जो इस फॉर्म को भरना चाहते हैं वो आराम से इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इसका वीडियो भी मैं बना के डालूंगा कि फॉर्म को स्टेप बाय स्टेप कैसे भरे, तो इसकी वीडियो के लिए भी आगे आप देखते रहिएगा। चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि मैं इस टाइप का वीडियो आपको बना के बताता हूँ। Thank you दोस्तों।